हेलो फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं इस डिज़ाइन के बारे में। फ्रेंड्स हम आपसे डिस्कस करेंगे, ये हमारे पास 33 फीट बाई 36 फीट में बना सिंगल फ्लोर का बहुत ही अच्छा हमारा मॉडल है। लेटेस्ट विला का डिज़ाइन है। यदि आप अपना घर किसी गांव में, सिटी में, कहीं भी आप इसको बना रहे हैं, दोनों ही जगह के लिए सूटेबल रहेगा। आपको यदि सिटी में बनाना तो सिटी में आप इसको यूज कर सकते हैं, यदि आपको गाँव में बनाना है तो गांव के लिए भी यह हमारा डिज़ाइन सूटेबल हमारा रहेगा। तो बहुत ही शानदार मॉडल है, आप इसको देख सकते हैं, अच्छे से विजुलाइज कर सकते हैं। बहुत ही शानदार हमारा डिज़ाइन है। ये हमारे पास का जो डिज़ाइन है, ये हमारे पास इसके चारों ही साइड में हमने विंडो का प्रोविज़न रखा हुआ है, क्योंकि चारों ही साइड में अपनी ही प्रॉपर्टी है, तो उसी के हिसाब से ये हमारा डिज़ाइन हमने इसको किया हुआ है। तो ये फ्रेंड्स हमारे पास अपना एलिवेशन डिज़ाइन है। हम बात करेंगे अपने इस डिज़ाइन के थ्री डी प्लान के बारे में। ये हमारे पास का थ्री डी में प्लान होगा। तो ये जो हमारा डिज़ाइन है थ्री बेडरूम का हमारा ये शानदार मॉडल है। तो इसमें हमारे घर की जो एंट्री है वो हमारे पास सबसे पहले बरामदे के अंदर हमारी एंट्री रहेगी। ये हमारा बरामदा होगा और बरामदे में ही हमारी एंट्री होगी। बरामदे को आप देखेंगे कि हमने यहाँ पर सिटिंग एरिया का प्रोविज़न रखा हुआ है। यहाँ पर हमारे पास सिटिंग एरिया रहेगा, यहाँ पर हमारा सिटिंग एरिया है और यहाँ से ही घर के अंदर जाने के लिए हमने यहाँ पर ये मेन डोर दिया हुआ है। इस मेन डोर से हम अपने घर के अंदर एंटर करेंगे। ये हमारे घर का मेन डोर होगा। इस मेन डोर से जैसे ही इसमें आगे बढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि हमें यहाँ पर मिलने वाला है ये एट सीटर डाइनिंग टेबल का डिज़ाइन। यहाँ पर हमारे पास एट सीटर डाइनिंग टेबल रहेगा। ये हमारे पास एक प्रॉपर हॉल होगा जिसको हम अपना डाइनिंग या फिर लिविंग के पर्पज़ से इसको हम यूज कर सकते हैं। साउथ ईस्ट में फ्रेंड्स हमारे पास किचन एरिया रहेगा। ये हमारा किचन होगा जो कि साउथ ईस्ट डायरेक्शन में होगा। और ये जो हमारा डिज़ाइन है ये हमारे पास ईस्ट फेसिंग का वास्तु के अकॉर्डिंग बना ये हमारा डिज़ाइन रहेगा। इसमें आप देखेंगे कि हमारे पास दो विंडोज़ रहेंगी, तो दोनों विंडोज़ से हमारे अपने इस किचन का बहुत ही अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। ये हमारे पास अपना किचन का फ्रेंड्स हमारा ये डिज़ाइन रहने वाला है। यहाँ पर हमारे पास एक किचन रहेगा। यहाँ पर फ्रेंड्स हमारे पास ये मंदिर का डिज़ाइन रहेगा जो कि हमारे पास नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर में हमारे पास ये मंदिर का डिज़ाइन रहने वाला है। ये हमारे पास मंदिर रहेगा जो कि हमारे पास नॉर्थ ईस्ट साइड में हमारे पास ये मंदिर रहेगा। ये हमारे पास अपना मंदिर का हमारे डिज़ाइन रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, इसमें आप देखेंगे कि हमें यहाँ पर एक बेडरूम मिलेगा। ये हमारे पास अपना बेडरूम का डिज़ाइन रहेगा। बेडरूम आप देखेंगे कि हमें यहाँ पर एक विंडो मिलेगा, तो इस विंडो से ही हमारे अपने इस बेडरूम का अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। ये हमारे पास अपना बेडरूम का डिज़ाइन रहने वाला है। यहाँ पर फ्रेंड्स हमें एक और बेडरूम मिलेगा। ये हमारे पास अपना सेकंड बेडरूम का डिज़ाइन रहेगा और इस बेडरूम में भी आप देखेंगे कि हमें यहाँ पर ये दो विंडोज़ मिलेंगी, तो दोनों विंडोज़ से हमारा अपने इस बेडरूम का भी प्रॉपर वेंटिलेशन होता रहेगा। ये फ्रेंड्स हमारे पास जो डिज़ाइन है इसके राइट साइड से भी घर के अंदर आने के लिए हमने यहाँ पर मेन डोर दिया हुआ है। ये हमारे पास राइट साइड से एक डोर रहेगा और इस डोर के थ्रू भी हम अपने घर के अंदर आ सकते हैं। ये हमारे पास अपना राइट साइड की तरफ से होने वाला डोर रहेगा।
ये फ्रेंड्स हमारे पास स्टेयर्स को अप कराया हुआ है। यहाँ से जाएंगे हम अपने फर्स्ट फ्लोर पे। ये हमारे पास अपना स्टेयर्स का डिजाइन रहेगा। ये हमारे पास अपना स्टेयर्स है जो कि हमारे पास से बैक साइड में हमारा स्टेयर्स रहने वाला है। और यहाँ पर हमें एक बेडरूम मिलेगा। ये हमारे पास अपना थर्ड बेडरूम का हमारा डिजाइन रहेगा। और इसमें भी आप देखेंगे कि हमें दो विंडोज़ मिलेंगी, तो दोनों विंडोज़ से हमारे अपने इस रूम का भी अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। ये हमारे पास अपना थर्ड बेडरूम का हमारा डिज़ाइन रहने वाला है। ये फ्रेंड हमारे पास जो स्टेयर्स है, स्टेयर्स के नीचे से भी हमने बैक साइड में जाने के लिए डोर दिया हुआ है। ये हमारे पास अपना एक डोर होगा जिसके थ्रू अपने बैक साइड में आ सकते हैं। ये हमारे पास अपना बैक साइड में अपना ही स्पेस रहेगा, तो इस डोर के थ्रू भी हम अपने बैक साइड वाले पोर्शन में आ सकते हैं। आप देखेंगे कि इसमें हमारे पास यहाँ पर एक अटैच टॉयलेट है जो कि हमारे पास से बेडरूम के साथ में रहेगा। और ये जो टॉयलेट है इसमें हमारे पास बाथिंग एरिया, टॉयलेट सीट दोनों को इसके अंदर हमने कंबाइंड ही रखा हुआ है। और यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारे पास यहाँ पे टॉयलेट का हमने प्रोविज़न रखा हुआ है। ये हमारे पास अपना, अपना एक टॉयलेट रहेगा, मीन्स की टॉयलेट सीट का हमारे पास एक प्रोविज़न रहेगा। और यहाँ पर हमारे पास एक बाथरूम रहेगा। ये हमारे पास दोनों ही कॉमन रहेंगे, कॉमन टॉयलेट रहेगा, कॉमन ही हमारा ये बाथरूम रहेगा। तो कुछ इस तरीके से ये हमारे पास अपना थ्री डी में प्लान है। थ्री रूम का, थ्री रूम है। इसमें हमारे पास एक अटैच टॉयलेट प्लस बाथरूम है और हमारे पास एक टॉयलेट और एक बाथरूम को हमने सेपरेट भी रखा हुआ है। साउथ ईस्ट हमारा किचन है, ईस्ट फेसिंग के अकॉर्डिंग बना। ये हमारे पास अपना प्लान है जो कि हमने वास्तु को ध्यान में रखते हुए ही हमने इसको डिजाइन किया हुआ है। और ये हमारे पास अपना एलिवेशन डिज़ाइन है। ये हमारे पास अपना एलिवेशन है। एलिवेशन में यदि फ्रेंड्स इसके फिनिशिंग की बात करें तो हमारी जो फिनिशिंग है इसमें हमने कुछ स्पेस में हमने टाइल का यूज किया हुआ है। ये हमारे पास इसमें टाइल की फिनिशिंग है। बाकी हमारे पास इसमें पेंट फिनिश इसमें किया हुआ है। ये हमारे पास इसमें पेंट फिनिश रहेगा, आप इसको देख सकते हैं। ये हमारा पेंट फिनिश है। तो काफ़ी बेसिक और काफ़ी अच्छा हमारा डिज़ाइन है। कोई भी मिस्त्री इसको बहुत ही अच्छे से बना सकता है। यदि उसके पास थोड़ा सा भी उसने काम का एक्सपीरियंस है मिस्त्री के लिए तो वो इस डिज़ाइन के लिए बना सकता है। इसमें आप देखेंगे कि हमारे पास इसमें एम एस की रेलिंग का यूज किया हुआ है। यहाँ पर हमने इसमें सी एन सी कटिंग में जाली का इसमें हमने यूज किया हुआ है। ये हमारे पास में सी एन सी कटिंग में जाली रहेगी। तो ये हमारे पास अपना एलिवेशन डिज़ाइन है फ्रेंड्स, जो कि आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो डिज़ाइन फ्रेंड्स आपको हमारा कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। तो फ्रेंड्स फिलहाल की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपने वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्लान के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।